हेलो प्यारे फ्यूचर डॉक्टर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज का ये वीडियो आप सभी neet एस्पिरेंट्स के लिए बहुत खास होने वाला है, स्पेशली फॉर neet 2023। बच्चों, समय बहुत कम बचा है और इन आखिरी के 30 दिनों में क्या पढ़ना है, क्या रिवाइज करना है, क्या प्रैक्टिस करना है, बहुत ज्यादा जरूरी है इन सभी बातों पर ध्यान देना। ये वो 30 दिन है जो डिसाइड करेंगे आप अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में पहुंचेंगे या नहीं। खैर, आप बहुत मेहनत कर रहे हैं तो आपको पहुंचना ही है, आप पूरे हौसले से तैयार हैं, आपको पहुंचना ही है। सो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको बताने वाला है 20 most expected topics, जिनको कंप्लीट कर लेने से आप आराम से 120, 130 प्लस तक स्कोर कर सकते हैं। कैसे डिसाइड किया हमने? तो मैंने और मेरी टीम ने पिछले 5 साल के पेपर्स को थॉरली एनालाइज किया और हमने सीक्वेंस में टॉपिक्स को अरेंज किया है। अब पिछले 5 सालों में अगर लगातार चीजें रिपीट हो रही हैं तो इस साल भी एनटीए अगर हिस्ट्री को रिपीट करता है तो चांसेस हैं कि चीजें सिमिलर पैटर्न में रिपीट होंगी, और आप जानते हैं neet में कितना ज्यादा रिपीटेशन होता है। तो दोस्तों, पेन और पेपर उठाएं, इन टॉपिक्स को लिखना शुरू करें। शुरुआत से पहले आप सभी लोगों का unacademy NEET के इस चैनल पर स्वागत है। मेरा नाम है Mahendra Singh, मैं हूं आपका physics Educator. तो बच्चों, ये 20 most expected topics आपको पहले कंप्लीट करने हैं, बाद में फिर आपको दूसरे टॉपिक्स कंप्लीट करने हैं। कोई भी पर्टिकुलर यूनिट या चैप्टर अगर आप छोड़ने का सोच रहे हैं because of time constraint, क्योंकि बायो भी करना है, केमिस्ट्री भी करना है, रिवाइज भी करना है, physics में बहुत कुछ बाकी है, तो सपोज अगर आपके मन में ख्याल आता है कि पूरा फ्लूइड छोड़ना है, पूरा ख्याल आता है कि पूरा रोटेशन छोड़ना है, तो ऐसा गलती मत करना। आपको पूरा चैप्टर छोड़ने की बजाय कुछ कुछ टॉपिक्स जो इंपॉर्टेंट हैं यहां पर लिस्ट में मेंशन है, ये लिस्ट मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर जिसका नाम है माही सर शेयर कर दूंगा, वहां से आप लोग इसे एक्सेस कर लेना और इन इन टॉपिक्स को एटलीस्ट जरूर तैयार कर लेना। तो बच्चों, अगर आप यहां पर देखोगे तो हमने पेपर एनालाइज किए हैं 2018 से लगाकर 2022 तक, और कितने टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन उस पर्टिकुलर टॉपिक से आए हैं वो भी यहां पर मेंशन है। जैसे पीएन जंक्शन और ट्रांजिस्टर, सेमीकंडक्टर जो चैप्टर है उसी के ये दोनों टॉपिक हैं, और 2022 में 2 सवाल, 21 में 2 सवाल, 20 में 3 सवाल, 19 में 2, 18 में 2, दो सवाल तो मान के चलो, दो सवाल मान के चलो, इसका मतलब बेटा 8 नंबर का वेटेज हो जाता है केवल इन दोनों टॉपिक से। और इसमें लॉजिक गेट और जोड़ दोगे तो फिर 3 सवाल हो जाते हैं, 3 सवाल मतलब 12 नंबर, कितना ज्यादा मायने रखता है। और बहुत आसान है क्योंकि फॉरवर्ड और रिवर्स बाइसिंग पे ही क्वेश्चंस आते हैं बेटा, अगर पीएन जंक्शन से क्वेश्चंस आते हैं तो। फिर उसके बाद में इक्वेशन ऑफ मोशन, कुल मिलाकर 4 तो इक्वेशन है यार, v is equal to u plus at, s equals to ut plus half at square, v square is equal to u square plus 2as और sn equals to u plus A by two, two N minus one. इन्हीं चार इक्वेशन पर आप देखो 2022 में तीन सवाल है, 21 में चार सवाल है, 2020 में एक ही पूछा था, 19 में कुछ नहीं आया, 18 में एक सवाल था। यानी कि 18 के बाद यहां पर इनकी संख्या देखो towards 2021 2022 equation of motion से आने वाले क्वेश्चंस की संख्या बढ़ने लगी है। तो बच्चों टोटल 9 सवाल अगर पांच साल में आए, यानी कि ये भी ऑन एन एवरेज दो सवाल हर साल इक्वेशन ऑफ मोशन के आ रहे हैं। मतलब फिर से आपको एक सिंगल टॉपिक से आठ नंबर मिलने वाले हैं। तो ऐसे आप लोगों के लिए पूरी लिस्ट है, एसी सर्किट, उसके बाद में dimension, magnetic field, electric field, KTG, SHM. अब पूरा का पूरा एसएचएम छोड़ते बच्चा, ठीक है कि यार हमको तो करना ही नहीं है, एसएचएम छोड़ देते, पेंडुलम का टाइम पीरियड छोड़ देते, स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम का टाइम पीरियड का फॉर्मूला। और आप यहां पर देखो ना, एक सवाल 100% फिक्स है, टोटल सात सवाल आज तक पूछे पांच सालों में। आप टोटल सात सवाल अगर पांच सालों में, मैंने कि एक सवाल तो कम से कम आएगा, तो पूरा चैप्टर छोड़ने की बजाय एटलीस्ट वो फॉर्मूला आप कर लीजिए। सर कहां से करेंगे, कैसे करेंगे? अरे भाई मैंने मेरी लिंक ट्री के प्रोफाइल पर सारे physics के शॉर्ट नोट्स डाल के रखे हुए हैं। मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर भी डेली बेसिस पर आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूं, शॉर्ट नोट्स। उन शॉर्ट नोट्स में ये सारे फॉर्मूलाज किस तरह से अप्लाई करना है, किन ट्रिक्स से अप्लाई करना है, वो सब कुछ मेंशन है, शेयर हो रहे हैं डेली बेसिस पर। तो आप किस बात का इंतजार कर रहे हो? बहती गंगा में डुबकी लगाना है। वो कहते हैं ना कि जल रही है ज्ञान की निश्चय मशाल हर रोज, कहीं तेरे दर पर अंधेरा ना रह जाए। तो ये हमें निर्धारित करना है कि इन सभी चीजों का हमें फायदा लेना है या नहीं लेना है। तो आपको फायदा लेना है बच्चों, क्योंकि 2023 में आपको ये एग्जाम क्रैक करना ही है। इन सभी तोहफों का एक ही रिटर्न गिफ्ट है जो आपका ये बड़ा भाई आपसे चाहता है, वो है आपका सिलेक्शन। तो फोन लगा के जिस दिन आप बोलोगे ना कि भैया सिलेक्शन हो गया, ये सारी मेहनत रंग ले आएगी, ठीक है। तो यहां पर ये ऐसे सारे टॉपिक से बेटा आप देख सकते हो, कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस से सवाल आ ही रहे हैं, photo electric effect, de Broglie wavelength, EM wave, relation between electric field and magnetic field, एक सिंगल रिलेशन हर साल एक सवाल आ जाता है बेटा, ठीक है। Nuclei and radioactivity, simple formula है, n is equals to N naught e to the power minus lambda t, ठीक है, उससे सवाल आ जाते हैं। लॉजिक गेट्स, भाई साहब एक सवाल पक्का आता ही आता है। Heating effect of electric current, वो पावर वाला कॉन्सेप्ट कि बल्ब जो है उसकी ब्राइटनेस कम होगी या ज्यादा होगी, उसके हिसाब से क्वेश्चंस आते हैं। Moment of inertia and torque, बेटा अगर आप देख रहे हैं रोटेशन वाला चैप्टर तो उसमें torque is very much important. फिर पूरा ऑप्टिक्स अगर कोई छोड़ने का प्लान कर रहा तो मत छोड़ो पूरा ऑप्टिक्स, प्रिज्म कर लो, लेंस कर लो, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है प्रिज्म, बहुत इंपॉर्टेंट है लेंस, बहुत इंपॉर्टेंट है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। तो पूरी यूनिट नहीं छोड़नी है। वैसे तो मैं कहूंगा कि पूरी physics करो आप। मेरे साथ निश्चय में डेली सुबह आठ बजे मैं पढ़ा रहा हूं बेटा, पूरा कंटेंट एकदम मजेदार तरीके से डिलीवर कर रहा हूं। सुबह छह बजे हम लोगों ने सबल शुरू किया है, समझ रहे हो, सुबह छह बजे। हाँ मुश्किल है थोड़ा उठना, लेकिन हम उठ रहे हैं ना, क्योंकि हमें हौसला है, हिम्मत है, हमें कुछ करके दिखाना है। तो मैं उठता हूं सुबह छह बजे के पहले, क्लास लेता हूं सुबह छह बजे। आप उठ रहे हो, क्लासेस अटेंड कर रहे हो। अगर आपको नहीं पता था सबल के बारे में, आप अटेंड करना शुरू करो। तो निश्चय प्लस सबल दोनों मिलाकर आप अपनी physics इतनी स्ट्रांग कर सकते हो, आराम से 150 प्लस स्कोर कर लोगे अगर थोड़ी मेहनत, थोड़ा हसल करोगे मेरे साथ साथ। तो बच्चों यहां पर मैंने आपका काम आसान करने के लिए लिस्ट बनाई है, ऐसा नहीं है कि आप इसी लिस्ट के भरोसे केवल बैठ जाएं, ठीक है। ये लिस्ट आपको हेल्प करेगी कि पहले किसको रिवाइज करना है, फिर किसको रिवाइज करना है, फिर किसको रिवाइज करना है। और इन सभी टॉपिक्स के आज आपको मैं एक टास्क देता हूं, इन सभी टॉपिक्स के एवरी डे, मतलब टॉपिक डे वाइज डिसाइड कर लो कि यार एक दिन मैंने ये किया, एक दिन मैंने ये किया, एक दिन मैंने ये किया। तो डे वाइज आप यहां पर डिसाइड कर लो कि सुबह एक टॉपिक के क्वेश्चन फॉर्मूला लिखूंगा, फिर शाम को दूसरे टॉपिक के फॉर्मूला लिखूंगा, फिर नेक्स्ट डे एक टॉपिक के सुबह फॉर्मूला लिखूंगा, एक टॉपिक के शाम को फॉर्मूला लिखूंगा, और बिना देखे लिखना है। तो सारे फॉर्मूलाज जब तुम बिना देखे सही सही लिख लोगे तुम्हें कॉन्फिडेंस आएगा। फिर वो जो प्रॉब्लम होती है ना कि physics में पूछा क्या है, हमने फॉर्मूला कौन सा लगा दिया, वो तकलीफ तुम्हें बिल्कुल नहीं होगी। तो पूरी physics की यहां पर डिसेंडिंग ऑर्डर में बेटा कि जो पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो पहले है, उसके बाद बाद में आगे बढ़ते गए, और हमने यहां पर सारी चीजें करी हुई हैं आप लोगों के लिए कि कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो लिस्ट इंपॉर्टेंट है, जिन पर थोड़ा ध्यान नहीं भी जाएगा तो चल सकता है अगर काम चलाना हुआ तो। भाई जैसे होता है ना कि यार 120 130 नंबर किसी तरह से आ जाए, ठीक है, मुझे तो नहीं आ, करना है 180 में से 180, तो फिर ये सीक्वेंस है, आप इस सीक्वेंस को फॉलो करते हुए रिवाइज करो, इसी सीक्वेंस को फॉलो करते हुए नोट्स बनाओ, इसी सीक्वेंस को फॉलो करते हुए क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, आपका बहुत बेहतर हो जाएगा बच्चों। बाकी हम लोग डेली सुबह निश्चय में आठ बजे मिलते हैं, डेली सुबह छह बजे सबल में मिलते हैं, तो हमारी तैयारी तो बेहतर होती ही चली जाएगी हर दिन। और मैं आप लोगों को unit wise at the last revise भी करवा दूंगा, ठीक है। तो मेरी तरफ से इतना ही। आई होप ये तोहफा आपको पसंद आया होगा। मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा, कुछ नहीं करना आपको, बस टेलीग्राम में जाकर सर्च करना T dot me slash Mahi sir physics, और आपको वहां पर एक टेलीग्राम चैनल देखने को मिल जाएगा, उसे ज्वाइन कर लो, ये लिस्ट वहां पर अवेलेबल है, ठीक है। Wish you all the very best, bye bye, take care.